नमस्कार दोस्तों, आप सभी दोस्तों का एक बार फिर मेरे YouTube channel AMIT STUDY TUBE में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के बीच राजस्थान की एक और भर्ती की नोटिफिकेशन की लेटेस्ट अपडेट लेकर आया हूँ। ये है कि R P S C R S notification, R P S C भर्ती का पदों को बढ़ाकर टोटल नौ सौ बहत्तर पद कर दिए गए हैं। संपूर्ण जानकारी वीडियो के माध्यम से बताऊंगा, तो आपको नीचे आना है। आरएस भर्ती के लिए नोटिफिकेशन आज जारी कर दिया गया है। राजस्थान लोक सेवा आयोग की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें बताया गया है कि आरपीएससी के लिए सबसे पहले 905 पदों पर आयोजित की जा रही थी, लेकिन इनको बढ़ाकर नौ सौ बहत्तर पद कर दिए गए हैं। तो आपको नीचे आना है। आपको बता दूं कि राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा RPSC RAS भर्ती आयोजित की जा रही थी। इसके लिए नोटिफिकेशन 28 जून को जारी किया गया था। आवेदन फॉर्म 1 जुलाई से 31 जुलाई तक मांगे गए थे। इसके बाद परीक्षा का आयोजन 1 अक्टूबर को किया गया था। इसके पश्चात 1 अक्टूबर को ही अधिकृत आंसर जारी की गई कर दी गई थी। इसके लिए अभ्यर्थी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं रिजल्ट का, लेकिन रिजल्ट से पहले आरपीएससी ने इसके लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो आपको नीचे आना है। आपको बता दूं कि आरपीएससी की तरफ से बाकायदा नोटिफिकेशन जारी करके बताया गया है कि यह भर्ती 905 पदों के लिए आयोजित, यह भर्ती 905 पदों के लिए की जा रही है, लेकिन जिसमें राज्य सेवाओं के लिए चार सौ चौबीस पद रखे गए थे और अधीनस्थ सेवाओं के लिए चार सौ इक्यासी पद रखे गए थे, लेकिन इनको बढ़ाकर नौ सौ बहत्तर पद कर दिए गए हैं। आपको बता दूं कि राजस्थान राज्य अधीनस्थ सेवा संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा 2023 के लिए कुल 905 राज्य सेवाएं चार सौ चौबीस, अधीनस्थ सेवाएं चार सौ इक्यासी पदों हेतु आयोजित द्वारा विज्ञापन जारी किया गया था, लेकिन लेकिन इसको पदों को बढ़ाकर नए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसमें टोटल नौ सौ बहत्तर पदों पर, जिसमें राज्य सेवा के लिए चार सौ इक्यानवे, अधीनस्थ सेवा के लिए चार सौ इक्यासी पद रखे गए हैं। नोटिफिकेशन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। आगे की जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।